तुम कल को नौकरी लग जाओगे तो तुम्हारे माँ बाप के अलावा कोई खुश नहीं होगा। और तुम अगर दो रुपए नहीं कमाने लग गए ना और तुम बेरोजगार हो गए, तुम्हारे माँ बाप के अलावा सभी खुश होंगे। लेकिन चेंज आएगा, मेरा ऐसा मानना, चेंज आएगा। रिश्तेदार खराब है लेकिन हम अच्छे रिश्तेदार बनेंगे। जब हम उस हैसियत में आएंगे तो हम अच्छे रिश्तेदार बनेंगे, बढ़िया चलेगा काम। इसीलिए मिडिल क्लास फैमिली ना हमेशा मिडिल क्लास फैमिली रहती है। पैसे वालों के यहाँ पे आप ना बोलेंगे कम, काम ज्यादा करेंगे। आप और फैमिली में देख लो ना आप खुद ही, सबसे ज्यादा दुख तभी तो होता है जब पड़ोसी कोई बढ़िया नौकरी लग जाता है या कोई बड़ा बिजनेस सेटअप कर लेता है, तो चलता है। इंडिया में मिडिल क्लास फैमिली, ये समस्याएं आज की नहीं है। आपके पापा हमारी उम्र में थे, आपकी हमारी उम्र में थे, अपने पापा अपने दादा, तब भी यही समस्याएं थी। इंडिया में भूखमरी पहले से ज्यादा हुई है, बेरोजगारी, स्ट्रेस लेवल पहले से ज्यादा हुआ लोगों का। कारण क्या है? जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको। आप यहाँ कोचिंग से नीचे गए, एक रिक्शा वाला आया, आप उस रिक्शा वाले से बात करना पसंद नहीं करते, आप और हम नहीं बात करना पसंद करते, हम भी नहीं करते, आप भी नहीं करते। आप उसके साथ सेल्फी नहीं खिंचाना चाहते, है ना? क्योंकि सोसाइटी का स्ट्रक्चर क्या है, हम ऊपर हैं, रिक्शा वाला नीचे है। फिर आ जाता है कोई मंत्री या कोई हीरो या हीरोइन, कोई अच्छा आता है, अपन टूट पड़ते हैं उसके ऊपर कि एक सेल्फी ले ले। वो हमके हमारे साथ नहीं खिंचाना चाहता, क्योंकि जो गैप situation नंबर वन में था <laughs> वही गैप situation नंबर टू में है, और ये गैप हमेशा रहेगा, इसको कोई कोई मिटा नहीं सकता। इसीलिए तो आप में हम में कसक है, मतलब सभी लोगों में ना ऐसी कसक होती है कि मैं ऊपर उठूं, मतलब मैं जहां जिस इकोनॉमिकल पोजीशन पे हूं ना उस इकोनॉमिकल पोजीशन से ऊपर आऊं, इसी गैप के कारण। वरना सब एक जैसे हो जाएं तो बताओ आप क्या पढ़ोगे? क्या ना हम पढ़ाएंगे, हम भी अपने खेत में जाके काम करेंगे। तो ये जो सोसाइटी का गैप है ना, यही डिप्रेशन का कारण है, और ये मिटेगा नहीं, कभी नहीं मिटेगा। हाँ, आप situation नंबर वन से situation नंबर टू में आ सकते हो, बस पढ़ लिख के आप अपनी situation बदल सकते हो, गैप वही रहेगा, गैप वही रहेगा।